इस गरिमा को मुसाफिर पासवान जी की गरिमा को धेस पहुंचाते हुए इन लोगों ने हमारा टिकट काटा है और मैं चुनाव शेत्र में बहुत ही सजक तरीके से चल रहा है मुसाफिर पासवान के बेटे अमर पासवान ने रास्टिय जनता दल की सदस्ता ले ली है तस्वीरे देखिए रास्टिय जनता दल की सदस्ता की परची लेकर वो रास्टिय जनता दल कार्यालाई में खड़े हैं मुकेस सहनी इनको लेकर लगतार दावट होक रहे थे कि हमारी हम चुनाव लड़ेंगे और हमारा उमिदबार मुसाफिर पासवान के बेटे अमर पासवान होंगे लेकिन देखिए आज अमर पासवान ने भी आईपी से इस्तिफा दिया और रास्टिय जंता दल का दामन भी गया है दिस तरीके से हमारे पिता का दियान ठुआ और वह Rapid के साथ इस तरीके से दुर्वेवार किया गया इस वज़ा से अमने RJD का दामन थामा है और RJD ने हमें मांद सम्मान दिया और उन्हों ने कहा कि हम चुनाव लड़ेंगे और क्योंकि लगतार हम उस चेत्र में चुनाव के लिए काम कर रहे थे और अब हमें जब टिकट नहीं मिला इंडिये से तो हमने आर्जेडी जोइन किया है और आर्जेडी से ही हम चुनाव लड़ेंगे क्या कुछ कह रहे हैं मुसाफिर पासवान के बेचे अमर पासवान सुनियों के बयान को कि एक मिया में दो तलबारे नहीं रहती हैं और उसी तरह वहां से पहली एंडिये ने अपने प्रत्याशिक प्रशित कर दिया है और आपने देखा कि दो लोगों के लड़ाई के बीच में आज एक दलित परिवार का एक टिकट काट दिया गया और मैं यह कहना चाहूंगा कि म करने को और उनकी बाबुजी की गरिमा को बढ़ाने का काम करते हैं कि आप पिता जी उस पार्टी से विधायक रहे थे जब वह जीवी थे अपने उम्मीद था कि आप उनके साथ लरेंगे तो क्या रहता कहां बाते बिगड़ें क्या मुक्या सभी ने गलत किया बीजेपी क उनके विधायक जो कारेकाल में रहते हैं उनकी देवासन हो जाती है तो उनके परिवार जनों को टिकट मिलता है अगर हां उनके परिवार जन नहीं लड़ना चाहते हैं तो उस करम में किसी और को दिया जाता है लेकिन मैं अपने चुनावी छेत्र में बहुत एक्टिव और मैं चुनाव शेत्र में बहुत ही सजग तरीके से चल रहा था गलती किसकी है बीजेपी की मुल्के साने के यहां पर उन्होंने आपसी लड़ाई में हमारा यह जी राजात मैंने जॉइन कर लिया है आप आगे बताऊंगा झाल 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 झाल